टीवी इंडस्ट्री की जानी मानी एक्ट्रेस हीना खान जो बिग बॉस 11 की पहली रनर अप रही थी हाल ही में बिग बॉस 18 के एक एपिसोड में गेस्ट के तोर पर आई थी और इस दोरान एक्टरस और शो के होस्ट सलमान खान के बीच एक बेहत इमोशनल और प्रेड़ना दायक पल देखने को मिला जिसने वहाँ मौजोद सभी को भावुक कर दिया कुछ समय पहले हीना खान ने अपने इंस्टाग्राम पर खुलासा किया था कि वहाँ ब्रेस्ट कैंसर के तिसरी स्टेज से जूज रही है इसी दोरान जब हीना और सलमान के बीच बात चीत हुई तो ये पल दिल को छू लेने वाला था हीना जैसे ही मंच पर पहुँची उन्होंने अपनी खुबसूरत आवाज में लग जा गले गाने की शुरुआत की जिसके बाद सलमान खान ने उन्हें गले लगा लिया सलमान ने उन्हें हिम्मत देते हुए कहा कि इंशालला आप जल्दी ठीक होंगी आप एक फाइटर हैं हीना खान इस भावुक पल में अपनी भावनाओं को छीपा नहीं पाई और कहा मुझे यहां आकर बहुत स्ट्रेंथ मिलती है खुशी मिलती है आप से मिलकर बहुत अच्छा लगता है ये शो और आप मेरे लिए परिवार की तरह है सलमान खान ने भी इस बादचीत के दुरान अपनी जिंदगी के उतार चड़ाओ और संगर्शों का जिकर किया उन्होंने इना खान के संगर्श को प्रेड़ना दायक बताया और कहा कि हम सभी की जिंदगी में चुनोतियां होती है जीवन आसान नहीं होता लेकिन जिस तरह से आप अपनी कठिनाईयों का सामना कर रही है वह हमेशा प्रेड़ित करता है ये इमोशनल बादचेत सभी के लिए एक मजबूत संदेश छोड़ गई कि जीवन में कठिनाई आती है लेकिन सही समर्थन और हिम्मत से हर मुश्किल का सामना किया जा सकता है